हेलो लर्नर्स, नमस्कार। मैं doctor Laxmi Narayan, associate professor of economics, government college Mahendragarh. आज आपके सामने प्रस्तुत हूँ एक नए वीडियो लेक्चर के साथ और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे MicroEconomics के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग टॉपिक MarketFailure या बाजार विफलता के बारे में। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे बाजार विफलता से हमारा क्या अभिप्राय है, वो कौन-कौन से कारण हैं जो बाजार विफलता को जन्म देते हैं। तो आज के इस हमारे वीडियो लेक्चर का उद्देश्य हमें ये समझना है कि बाजार क्या होता है, बाजार के फंक्शंस, इंपॉर्टेंट फंक्शंस क्या हैं और किस तरीके से या किन परिस्थितियों में मार्केट अपने फंक्शन को एफिशिएंटली, अ, एक्सरसाइज नहीं कर सकता, यानी अपने फंक्शंस को एफिशिएंटली परफॉर्म नहीं करता, जिसके कारण MarketFailure की स्थितियाँ उत्पन्न होती हैं। वो क्यों होती हैं, उसके सोर्सेज या कारणों को भी आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले हम जानते हैं कि MarketFailure से हमारा क्या अभिप्राय है। MarketFailure refers to a situation in which the market mechanism which is based on forces of demand and supply is not by itself sufficient for an efficient resource allocation. क्या मतलब हुआ इसका? इसका मतलब ये हुआ कि जो बाजार है या जो मार्केट है वो मार्केट मैकेनिज्म पे काम करती है, बाजार तंत्र पे काम करती है। और what is market mechanism? Market mechanism is based on forces of demand and supply. This means it is a price mechanism which is based on forces of demand and supply. अब ये जो मार्केट मैकेनिज्म है ये अपने आप में एक एफिशिएंट रिसोर्स एलोकेशन या कुशल साधन आवंटन के लिए पर्याप्त नहीं होती है, अपर्याप्त होती है, तब हम कहते हैं कि मार्केट फेल हो गया। इसका अर्थ ये हुआ कि मार्केट मैकेनिज्म से हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि वो रिसोर्सेज को एफिशिएंटली एलोकेट करेगी, यानी संसाधनों को उस मात्रा में उत्पादित करेगी जिस मात्रा में, अ, उसकी समाज को जरूरत है। इसी को हम एफिशिएंट रिसोर्स एलोकेशन कहते हैं। जैसे कि हम, अ, बात करते थे जब बेसिक प्रॉब्लम हमने डिस्कस की थी कि क्या उत्पादन किया जाए, कितनी मात्रा में उत्पादन किया जाए, ये डिसाइड कौन करता है? मार्केट मैकेनिज्म डिसाइड करती है। लेकिन ये मार्केट मैकेनिज्म जो डिसीजन हमें देती है या उसके जो forces of demand and supply के फलस्वरूप जो रिजल्ट्स आते हैं वो अपने आप में अगर एफिशिएंट ना हो, यानी रिसोर्सेज जो हैं वो एफिशिएंटली एलोकेट ना हो, तो उस कंडीशन में हम कहते हैं कि बाजार जो है वो विफल हो गया है, क्योंकि forces of demand and supply, मांग और पूर्ति की शक्तियाँ मार्केट मैकेनिज्म के द्वारा जो रिसोर्स एलोकेशन करती हैं वो एफिशिएंट नहीं होता, उससे एफिशिएंट हो सकता है। तो हम कहते हैं कि बाजार जो है वो अपने फंक्शन में विफल हो गया है, तो इसको हम MarketFailure कहते हैं। यानी MarketFailure वह आर्थिक स्थिति है जिसमें एक फ्री मार्केट में जो मार्केट मैकेनिज्म है वो Distribution of good and services को एफिशिएंटली नहीं कर पाती, यानी जो गुड्स एंड सर्विसेज हैं उनका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो एफिशिएंटली अगर ना कर पाए तो हम कहते हैं कि मार्केट जो है वो फेल हो गया है, बाजार जो है वो विफल हो गया है। बाजार विफलता से हमारा मतलब ये है कि जो रैशनल बिहेवियर हैं, जो इंडिविजुअल्स के रैशनल बिहेवियर्स हैं, जैसे कि प्रोड्यूसर है उसका रैशनल बिहेवियर क्या है, मैक्सिमाइजेशन ऑफ प्रॉफिट। कंज्यूमर का रैशनल बिहेवियर क्या है, maximization of utility at minimum cost. इसका मतलब ये हुआ कि जो इंडिविजुअल इंसेंटिव्स हैं रैशनल बिहेवियर के, उनका जो आउटकम है वो रैशनल नहीं होता फॉर द इकोनॉमी, यानी पूरी अर्थव्यवस्था के लिए उनका जो परिणाम है रैशनल बिहेवियर के कारण, यानी प्रोड्यूसर्स और डिस्ट्रीब्यूटर जो डिमांड एंड सप्लाई की फोर्सेस के द्वारा जो डिसीजंस लेते हैं उनका जो आउटकम है वो इकोनॉमी के लिए रैशनल नहीं होता, यानी उनके लिए एफिशिएंट नहीं होता। तो उस कंडीशन में हम कहते हैं कि बाजार विफल हो गया है। इसको हम दूसरे तरीके से ये कहते हैं कि जो डिसीजन करने वाले हैं, जो व्यक्ति हैं, इकोनॉमिक एजेंट्स जो हैं, इकोनॉमिक एजेंट्स कौन से हैं, प्रोड्यूसर्स हैं, आपके कंज्यूमर्स हैं जो डिमांड करते हैं, उनके जो बिहेवियर हैं वो तो करेक्ट होते हैं, अपने हिसाब से वो करेक्ट डिसीजन लेते हैं, लेकिन पूरी अर्थव्यवस्था के लिए जो उनका रिजल्ट होता है वो गलत हो सकता है। तो उस कंडीशन में हम कहते हैं कि इकोनॉमी जो है वो एफिशिएंटली रिसोर्सेज एलोकेशन की तरफ नहीं जा रही है, उससे वो हट रही है। तो उस कंडीशन में हम कहते हैं कि मार्केट फेल हो गया है, क्योंकि मार्केट के जो फंक्शन है वो उनको एफिशिएंटली परफॉर्म नहीं कर पाती है। तो MarketFailure से हमारा ये अभिप्राय है। अब तक की हमारी डिस्कशन से ये क्लियर है कि MarketFailure को समझने के लिए हमें Marketsuccess को समझना जरूरी है, और Marketsuccess को समझने के लिए हमें मार्केट के फंक्शंस या बाजार के कार्यों को समझना जरूरी है। यानी बाजार के कार्यों के आधार पर हम बाजार की सफलता को समझेंगे और बाजार की सफलता के आधार पर ही हम बाजार की विफलता को समझने का प्रयास करेंगे। चलिए हम जानने का प्रयास करते हैं कि बाजार के इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या हैं। बाजार के दो इंपॉर्टेंट फंक्शंस हैं। पहला है एलोकेटिव एफिशिएंसी, इसका अर्थ ये हुआ कि एफिशिएंट एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज। दूसरी जो एफिशिएंसी या तो दूसरा जो मेन फंक्शन है that is production efficiency, this means producing at the lowest possible cost. दो फंक्शन है। Marketsuccess का मतलब ये हुआ कि मार्केट उन वस्तुओं का उत्पादन करती है जिनको समाज की, जिनकी समाज को सबसे अधिक आवश्यकता होती है। इसका अर्थ ये हुआ कि मार्केट मैकेनिज्म अगर उन वस्तुओं का उत्पादन करे जिनको समाज की सबसे अधिक आवश्यकता होती है, तब हम कहते हैं कि मार्केट जो है वो एलोकेटिव एफिशिएंसी या आवंटनात्मक एफिशिएंसी की कंडीशन को पूरा करती है। क्या मतलब हुआ मार्केट एलोकेटिव एफिशिएंसी का? यानी Forces of demand and supply इस तरीके से काम करती हैं कि जो जिन वस्तुओं का उत्पादन होता है, वो वो वस्तुएँ होती हैं जिनकी समाज को सबसे अधिक आवश्यकता होती है। और वो कब होती है? जब उन वस्तुओं की कीमत उनकी मार्जिनल कॉस्ट के बराबर होती है। लेकिन अगर वो बराबर नहीं होती, तब हम कहते हैं कि आवंटनत्म, आवंटनात्मक अकुशलता उत्पन्न होती है, क्योंकि कंज्यूमर जो हैं, वो एक कुशल कीमत का भुगतान नहीं करते हैं, यानी वो जिस प्राइस का भुगतान करते हैं, वो एमसी के बराबर नहीं होता, यानी जो एआर होता है, वो एमसी के बराबर नहीं होता। तो उस कंडीशन में अगर प्राइस एमसी के बराबर नहीं होगा तो हम कहेंगे कि जो एफिशिएंट एलोकेशन है साधनों का, वो इनएफिशिएंट है, क्योंकि कंज्यूमर उस वस्तु के लिए जो प्राइस पे करते हैं, वो अपने आप में एक कुशल प्राइस नहीं होता है। और कुशल प्राइस कब होता है? जब प्राइस मार्जिनल कॉस्ट के बराबर होगा, यानी P is equal to M C अगर P is equal to M C नहीं है तो हम कहेंगे कि एलोकेटिव एफिशिएंसी का फ़ंक्शन जो है वो बाज़ार जो है वो एफिशिएंटली पूरा नहीं करती है। बाज़ार का दूसरा मुख्य कार्य प्रोडक्शन एफिशिएंसी को सुनिश्चित करना है, जिसको हम उत्पादन कुशलता कहते हैं। उत्पादन कुशलता उस समय उत्पन्न होती है जब फर्म उत्पादन के विभिन्न साधनों के उस संयोग को चुनती है जिसके फलस्वरूप उसकी उत्पादन की लागत न्यूनतम संभव औसत लागत के बराबर होती है। जैसा कि हम जानते हैं, उत्पादन का कार्य जो है वो entrepreneur different combination of land, labour और कैपिटल को यूज़ करते हुए करता है। अगर एंटरप्रेन्योर उस कॉम्बिनेशन को चूज़ करता है जिसके फलस्वरूप उसके उत्पादन की लागत न्यूनतम हो, औसत लागत अगर न्यूनतम हो, तब हम कहेंगे कि प्रोडक्शन जो है वो लोएस्ट पॉसिबल एवरेज कॉस्ट पर हो रहा है, यानी जो मार्केट है वो प्रोडक्शन एफिशिएंसी को अचीव कर रही है। लेकिन किसी कारणों से अगर जो फर्म या जो बाज़ार है वो लोएस्ट पॉसिबल यूनिट कॉस्ट पर प्रोडक्शन नहीं करता है, तो उसके फलस्वरूप बाज़ार में प्रोडक्टिविटी इनएफिशिएंसीज की स्थिति अराइजेज हो सकती हैं, जिसके फलस्वरूप बाज़ार विफलता को जन्म मिलता है। प्रोडक्शन एफिशिएंसी को हम प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व के द्वारा भी समझ सकते हैं। प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व अर्थव्यवस्था के सारे साधन और एफिशिएंट कॉम्बिनेशन के द्वारा जो अधिकतम दो वस्तुओं के संयोग को उत्पादित किया जाता है, उसको दिखाने वाली रेखा है। इसको हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, इसको डिटेल में नहीं जाएँगे, लेकिन यहाँ ये समझना ज़रूरी है और हम जानते हैं कि जो फ्रंटियर पर पॉइंट्स हैं, जैसा कि ए और बी पॉइंट्स हैं, वो हमारे एफिशिएंट या वो पॉइंट हैं जो सारे साधनों का प्रयोग अगर एफिशिएंटली होता है तब हम पहुँचते हैं। ये अंडरलाइंग एजम्पशंस के द्वारा डिटरमाइन होते हैं कि अगर ए पॉइंट की मैं बात करूँ तो ए पॉइंट वो पॉइंट है जहाँ पर उत्पादन के सारे साधन यूज़ हो रहे हैं और एफिशिएंटली यूज़ हो रहे हैं, यानी इस स्थिति में ए जो पॉइंट है या जो बी पॉइंट है ये प्रोडक्टिविटी एफिशिएंसी या प्रोडक्टिव एफिशिएंसी के पॉइंट होंगे ए और बी दोनों।
अगर इससे हम बाहर जाते हैं, जैसा कि हमें पता है अनअटेनेबल रीजन है, सी पॉइंट पर हम उत्पादन कर ही नहीं सकते हैं क्योंकि हमारे पास इतने रिसोर्सेज नहीं है। हाँ, अगर हम डी पॉइंट पे उत्पादन करते हैं तो इसका अर्थ क्या हुआ? इसके दो मीनिंग हो सकते हैं, या तो साधन कुछ बेरोजगार हैं, सारे साधनों का प्रयोग नहीं हो रहा, और अगर सारे साधनों का पूर्ण प्रयोग हो रहा है तो उस कंडीशन में जो उत्पादन है वो दक्ष नहीं है, वो कुशल नहीं है। इस कंडीशन में हम फ्रंटियर पर रहने की बजाय उससे पीछे रहते हैं। तो डी पॉइंट जो है वो उत्पादन अकुशलता का एक पॉइंट होगा। अब इसको हम शॉर्ट रन एवरेज कॉस्ट के द्वारा भी देख सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं ये हमारा शॉर्ट रन एवरेज कॉस्ट है जो हमने ब्लू लाइन से दिखाया है। यहाँ पर जो ई पॉइंट है वो उत्पादन की न्यूनतम संभव लागत को दर्शाता है। जैसे कि ये हमारा ये जो कर्व है एस आर ए सी कर्व, ये एवरेज कॉस्ट का कर्व है, short run average cost curve है। इसका न्यूनतम पॉइंट ई बिंदु पर है। तो इसका अर्थ ये हुआ कि ई बिंदु पर अगर कोई फर्म ओ क्यू मात्रा का उत्पादन करती है तो उसकी जो लागत है वो न्यूनतम संभव औसत लागत के बराबर होगी। यहाँ पर अगर इससे कम या ज्यादा मात्रा में उत्पादन किया जाता है फर्म के द्वारा तो हम देख सकते हैं, सॉरी इस पॉइंट कि जो उत्पादन की लागत है वो न्यूनतम संभव लागत से ज्यादा होती है। यहाँ पर भी ज्यादा है, ये न्यूनतम संभव लागत थी, इससे ज्यादा है। तो ये जो पॉइंट है, ये इसको मान लो मैं एफ पॉइंट कहूं और इसको जी पॉइंट कहूं, तो एफ और जी पॉइंट पर अगर फर्म उत्पादन करती है इतनी क्वांटिटी का, यहाँ पर अगर ओ एफ या ओ जी मात्रा में उत्पादन करती है तो उस कंडीशन में ये जो उत्पादन है ये कुशल नहीं होगा, उत्पादन कुशलता अचीव नहीं होगी इन दोनों पॉइंट्स पर, जबकि ई पॉइंट उत्पादन कुशलता का पॉइंट है और वहाँ पर जैसा कि हमने बी पॉइंट देखा था वो उत्पादन कुशलता का पॉइंट था। तो उत्पादन कुशलता को सुनिश्चित करना भी मार्केट का काम है। इसके साथ साथ एलोकेटिव एफिशिएंसी, जिसको हमने डिफाइन किया था कि उन वस्तुओं का उत्पादन करना जिनकी समाज को सबसे अधिक आवश्यकता होती है, जिसको हमने एलोकेटिव एफिशिएंसी कही थी। ये दोनों जो कंडीशन हैं ये अगर पूरी होती हैं तो हम कहते हैं कि Marketsuccess है, अगर नहीं होती हैं तो हम कहते हैं कि MarketFailure की स्थिति उत्पन्न हो गई है। अब हम MarketFailure को थोड़ा और अच्छे से डिफाइन करने की स्थिति में आ गए हैं। MarketFailure की कंसिक्वेंसेज क्या होती हैं, जिसमें allocation of goods and services एक फ्री मार्केट के द्वारा जो किया जाता है वो एफिशिएंट नहीं होता और इसके कारण ज्यादातर नेट वेलफेयर लॉस होता है, यानी समाज को कुल आर्थिक हानि उठानी पड़ती है MarketFailure के कारण। अब एक जो फाइनल डिफाइन करने के लिए हम एक फाइनल definition दे, देखते हैं जो जेबी टेलर के द्वारा दी हुई है। जेबी टेलर के अनुसार MarketFailure is a situation that that does not achieve efficient economic costs and has the potentials for government intervention. यानी बाजार विफलता वो स्थिति है जिसमें जो इकोनॉमी है या जो फ्री मार्केट है वो हमें इकोनॉमिक एफिशिएंसी की तरफ नहीं ले जाती और उसके कारण सरकारी हस्तक्षेप की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं या MarketFailure की स्थितियाँ सरकारी हस्तक्षेप को आमंत्रित करती हैं। और उसके बाद उन्होंने कहा कि उत्पादन।
सॉरी बाज़ार विफलता के तीन मुख्य कारण पब्लिक गुड्स, एक्सटर्नलिटीज और मार्केट पावर हैं। पब्लिक गुड का मतलब सार्वजनिक वस्तुएँ, बाह्यताएँ और मार्केट पावर हैं। इन तीनों को आगे हम डिस्कस करने वाले हैं। तो ये जेबी टेलर की definition है। अब MarketFailure के सोर्सेज को समझने से पहले हम एक बार प्राइस मैकेनिज्म पर नजर लगाते हैं, प्राइस मैकेनिज्म को देखते हैं जो मार्केट का सेंट्रल पॉइंट है। चलिए प्राइस मैकेनिज्म को समझने का प्रयास करते हैं। ये आपका जाना पहचाना डायग्राम है, आपकी क्वांटिटी वाई एक्स एक्सिस पे और प्राइस वाई एक्सिस पे और डीडी हमारा डिमांड कर्व। डिमांड कर्व हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन यहाँ एक बार फिर इसको डिस्कस करना इसलिए जरूरी है कि डिमांड कर्व जो है ये बहुत सारी सूचनाएँ हमें प्रदान करता है, यानी ये सूचनाओं का भंडार है, ये सिंपल लाइन नहीं है। बेसिक काम डिमांड फंक्शन का क्या है? डिमांड फंक्शन का बेसिक काम जो हमने अब तक देखा वो ये है कि अगर प्राइस, ये हमारा अगर प्राइस इतना है तो उस कंडीशन में इतनी क्वांटिटी जो है वो कंज्यूमर डिमांड करेंगे। बेसिकली यही है डिमांड कर्व के जो हर बिंदु है वो ये बताता है कि एक पार्टिकुलर प्राइस पे उपभोक्ता उस वस्तु की कितनी इकाइयाँ खरीदने के लिए तैयार हैं। ये बेसिकली डिमांड फंक्शन का काम है, डिमांड कर्व का काम है, जो हमें बताता है कि अलग-अलग कीमतों पे उस वस्तु की कितनी इकाइयाँ खरीदी जाएँगी। तो ये बेसिकली जो उपभोक्ताओं की प्रीफरेंसेज हैं, उपभोक्ताओं का जो अधिमान है कीमत के संदर्भ में, उसको उत्पादकों तक पहुंचाता है। डिमांड कर्व जो सूचनाएँ देता है हमें, जैसा कि मैंने कहा था कि बहुत सारी सूचनाएँ यहाँ पे होती हैं, तो बेसिक सूचना वो ये है कि इस कीमत पर जो कंज्यूमर है वो ये कंपेयर करता है कि अगर वो इतना प्राइस पे करता है तो मनी के रूप में जो उसकी डिसयूटिलिटी है और उस गुड्स के कंजम्पशन के कारण जो उसकी यूटिलिटी है, दोनों एक दूसरे के यहाँ पे बराबर हैं, तो उस कंडीशन में वो तभी तो इतनी मात्रा उसकी खरीदने के लिए तैयार है। तो ये जो डिमांड कर्व है ये सूचनाएँ देता है उपभोक्ताओं की तरफ से उत्पादकों को कि किस कीमत पर वो कितना कितना सामान खरीदने के लिए तैयार हैं। अगर कीमत यहाँ पे इतनी कीमत थी तो हम इतनी क्वांटिटी खरीदने के लिए तैयार थे, अगर किसी कारण से कीमत घट जाती है तो हम ज्यादा क्वांटिटी खरीदने के लिए रेडी होंगे। इसके बाद अगर कीमत और घट जाती है तो हम और ज्यादा मात्रा में क्वांटिटी खरीदने के लिए तैयार होंगे। इसी तरीके से जो पूर्ति कर्व है, जो सप्लाई कर्व है, ये भी इंफॉर्मेशन देता है, इसमें भी सूचनाएँ हैं और ये सूचनाएँ उत्पादकों के द्वारा उपभोक्ताओं तक भेजी जाती हैं। यानी जो सप्लाई कर्व का हर पॉइंट है वो एक इंफॉर्मेशन प्रोड्यूसर की तरफ से कंज्यूमर के को जाता है, यानी जो वस्तु को खरीदने वाले हैं उनके पास एक इंफॉर्मेशन जाती है कि अगर कीमत इतनी होगी तो उपभोक्ता, सॉरी जो उत्पादक है वो उस वस्तु की केवल इतनी मात्रा बेचने को तैयार हैं, और अगर कीमत बढ़ जाएगी तो वो उसकी ज्यादा मात्रा बेचने के लिए तैयार होंगे। इसका अर्थ ये हुआ कि जो मार्केट की फोर्सेज हैं, डिमांड की और सप्लाई की फोर्सेज, वो एक दूसरे को, उत्पादक उपभोक्ताओं को और उपभोक्ता उत्पादकों को इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाते हैं और उन इंफॉर्मेशन के बेसिस पे मार्केट में जब दोनों की इंफॉर्मेशन को मैच किया जाता है तो एक पॉइंट यहाँ आता है जहाँ दोनों की इंफॉर्मेशन मैच हो जाती है, यानी उपभोक्ता जितनी कीमत देने के लिए तैयार है और उत्पादक जितनी उस कीमत पर जितना सामान बेचने के लिए तैयार है, वो क्वांटिटी एक समान हो जाती है। तब हम कहते हैं कि हमने इक्विलिब्रियम की कंडीशन को प्राप्त कर लिया है, जिसके द्वारा प्राइस डिसाइड होता है और प्राइस मैकेनिज्म इसी तरीके से काम करता है। ये सप्लाई के द्वारा। अब ई बिंदु पर क्या है? ई बिंदु पर हमारी डिमांड और सप्लाई दोनों एक दूसरे के बराबर हैं। अब इस ई बिंदु पर जो प्राइस सेट होगा, मान लो ये प्राइस है हमारा ओपी प्राइस और ये हमारी क्वांटिटी है, तो ये जो प्राइस है, यहाँ पर जो सिग्नल है, देखो यहाँ पे मैं मान लो इस प्राइस को यहाँ लेता हूँ, एक ऊँचा प्राइस लेवल लेता हूँ, तो यहाँ पे उत्पादक जो सिग्नल भेजते हैं उपभोक्ताओं के पास, वो ये सिग्नल है कि इस कीमत पर हम इतना सामान बेचने के लिए तैयार हैं। लेकिन जो उपभोक्ता हैं, जो डिमांड कर्व के द्वारा अपने सिग्नल को ट्रांसमिट करते हैं, वो ये कहते हैं कि इस कीमत पर केवल हम इतना सामान या इतनी क्वांटिटी उस वस्तु की खरीदने को तैयार हैं। तो दोनों के सिग्नल यहाँ मैच नहीं होंगे, क्योंकि उत्पादक जितनी मात्रा बेचना चाहते हैं और उपभोक्ता जितनी मात्रा खरीदना चाहते हैं, वो दोनों एक दूसरे के बराबर नहीं है। लेकिन ई पॉइंट पे दोनों के सिग्नल मैच होते हैं, यानी जो ट्रांसमिट कर रहे हैं डिमांड कर्व और सप्लाई कर्व यहाँ पे मैच हो जाते हैं। यानी इस कीमत पर जित जो अगर ये पी कीमत मैं इसको कह दूँ तो इस पी जीरो कीमत पर उत्पादक जितना सामान बेचने के लिए तैयार हैं, उपभोक्ता उस कीमत पर उतना ही सामान खरीदने के लिए तैयार है। इसका मतलब ये हुआ कि दोनों के सिग्नल मैच हो गए हैं और यहाँ प्राइस डिटरमाइन होगा। अगर एक फ्री इकोनॉमी है और इस डिमांड में जो इंफॉर्मेशन है और सप्लाई में जो इंफॉर्मेशन है, ये अगर सारी हैं, कंप्लीट इंफॉर्मेशन डिमांड और सप्लाई कर्व के द्वारा रिप्रेजेंट होती हैं, तो उस कंडीशन में मार्केट जो है वो दोनों प्रकार की एफिशिएंसी को अचीव कर लेगा। यानी जब डिमांड है वो बेसिकली यूटिलिटी पर आधारित है, अगर ये सारी यूटिलिटी को इंक्लूड कर लेता है, प्राइस की डिसयूटिलिटी के साथ कंपेयर करते हैं डिमांड में, अगर यहाँ इसमें सारी इंफॉर्मेशन इंक्लूडेड हैं, यानी जो उस वस्तु से मिलने वाले लाभ जो उपभोक्ता समझता है वो वही हो जो उपभोक्ता समझ रहा है, एक्चुअल में वही हो, तो ये डिमांड कर्व जो है ये सही रिप्रेजेंट करेगा उसकी यूटिलिटी को। इसी तरीके से जो उत्पादक हैं, जिनकी जो लागतें लगी हैं, जब उन्होंने लागतों की कैलकुलेशन की है, लागत को कैलकुलेट किया है, उसमें उन्होंने उन सारी लागतों को जमा जोड़ दिया है जो वास्तव में समाज को सहन करनी पड़ती हैं, तो उस कंडीशन में हम कहेंगे कि सप्लाई कर्व सारी इंफॉर्मेशन को रिप्रेजेंट करता है और इस कंडीशन में मार्केट के जो आउटकम है वो एलोकेटिव एफिशिएंसी को भी अचीव करेंगे और प्रोडक्शन एफिशिएंसी को भी अचीव करेंगे, अगर डिमांड एंड सप्लाई में जो इंफॉर्मेशन है वो पूरी है तो। दिक्कत कहाँ आती है कि डिमांड या जो यूटिलिटी कंज्यूमर समझता है वास्तव में वो उससे कम या ज़्यादा होती है। तो उस कंडीशन में डिमांड जो है वो ट्रू यूटिलिटी को उस वस्तु की रिप्रेजेंट नहीं करेगा। जैसे कि एजुकेशन है। एजुकेशन लेने वाला जो यूटिलिटी समझता है, लेकिन एजुकेशन के लाभ समाज को बहुत ज़्यादा होते हैं, उसको खुद की बजाय। तो उन जो समाज को मिलने वाले लाभ हैं, उसको जो एजुकेशन लेने वाला है, जब वो एजुकेशन सर्विसेज़ की डिमांड करता है तो उसमें शामिल नहीं करता है। तो उसके कारण जो डिमांड कर्व रिप्रेजेंट होगा, वो सही नहीं होगा। इसी तरीके से हम सप्लाई कर्व के एग्ज़ाम्पल भी ले सकते हैं और आगे लेंगे। अगर ऐसी स्थिति उत्पन्न होती है तो बाज़ार विफल हो जाएगा, क्योंकि डिमांड में जो इंफॉर्मेशन है और सप्लाई में जो इंफॉर्मेशन है, वो कंप्लीट नहीं है, वो सही नहीं है, इनकम्प्लीट है। तो उस कंडीशन में जो प्राइस मैकेनिज्म है वो फेल हो जाएगी और प्राइस मैकेनिज्म अगर फेल होगी तो मार्केट भी फेल हो जाएगी। इस तरीके से हमने देखा प्राइस मैकेनिज्म बाज़ार में बहुत सारे इंपॉर्टेंट फ़ंक्शन परफॉर्म करता है। सबसे पहला तो ट्रांसमिशन ऑफ़ प्रीफरेंसेज है, जिसके द्वारा उत्पादकों की जो प्रीफरेंसेज हैं, जो अधिमान है, जो वरीयताएँ हैं, वो सप्लायर तक पहुंचाता है। उपभोक्ताओं को किन वस्तुओं की आवश्यकता होती है और किस कीमत पर वो कितनी मात्रा खरीदने के लिए तैयार हैं, ये इंफॉर्मेशन डिमांड कर्व के द्वारा ट्रांसमिट होती है टू द सप्लायर. तो ट्रांसमिशन ऑफ़ प्रीफरेंसेस का फ़ंक्शन है। इसके बाद सिग्नलिंग का फ़ंक्शन है। सिग्नलिंग का फ़ंक्शन ये है कि प्राइस मैकेनिज्म ये बताता है कि उपभोक्ताओं को किन वस्तुओं की ज़्यादा आवश्यकता है, तो उस हिसाब से प्राइस अपने आप एडजस्ट हो जाएगा। अगर इकोनॉमी में कंबल की मांग बढ़ गई है तो कंबल की कीमतें अपने आप बढ़ जाएँगी, जिसके कारण प्रोड्यूसर जो हैं वो अपने आप प्रोड्यूसर तक सिग्नल चला जाएगा और वो अपने आप उस वस्तु का उत्पादन बढ़ा देंगे। तो ये सिग्नलिंग का फ़ंक्शन है बाज़ार में। इसके साथ साथ एलोकेशन का फ़ंक्शन है। दिस मीन्स कि price mechanism allocate scarce resources among competitive uses. जो एलोकेटिव एफिशिएंसी या एलोकेशन का जो फ़ंक्शन है वो बाज़ार के द्वारा होता है। अगर वो एफिशिएंट नहीं करता है तो हम कहते हैं कि एलोकेटिव एफिशिएंसी है, अगर नहीं करता तो हम कहते हैं एलोकेटिव एफिशिएंसी नहीं है। लेकिन प्राइस मैकेनिज्म एलोकेशन का काम करता है। इसके साथ साथ रेशनिंग का काम करता है। रेशनिंग से हमारा मतलब है कि अगर किसी वस्तु की शॉर्टेज हो जाती है तो उसके कारण उसके प्राइस अपने आप बढ़ जाएँगे और उपभोक्ताओं के द्वारा उस वस्तु की मांग अपने आप कम हो जाएगी। तो राशनिंग का फ़ंक्शन भी ये परफॉर्म करता है। इसके साथ साथ इंसेंटिव, अगर कीमतें बढ़ती हैं तो सप्लायर को इंसेंटिव मिलता है कि वो उस वस्तु का उत्पादन बढ़ा दे। तो ये इंपॉर्टेंट फ़ंक्शन है जो प्राइस मैकेनिज्म करता है।